हेलो एवरीवन, नमस्ते। कैसे हो आप सब? होप करती हूँ फ्रेंड्स आप सब बढ़िया होंगे। तो आज हम रीयूज़ करके दो diy बनाने वाले हैं और ऐसा आइडिया आपके लिए लेके आई हूँ। अगर आप सीख रहे हो तो भी ये बहुत काम के दोनों आइडिया हैं। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने 12 बाय 8 इंचज़ के पार्ट्स कट किए हैं और इसी के नाप से फॉर्म और लास्ट में हमने अस्तर कट किया है। जो ब्लाउज भी इसमें यूज़ होता है वो भी आप कर सकते हैं और क्विल्ट करके रेडी किया है। 1.5 इंचेस पे हमने ऊपर की साइड मार्किंग की, फिर यहाँ पे 3 इंचेस तक लाइन खींच ली। अब इसके जो सामने की साइड है वहाँ पे भी आपको सेम मेथड यूज़ करनी है। 1.5 इंचेस नीचे जाना है और 3 इंचेस की लाइन खींचनी है। अब हम शेप देंगे तो यहाँ पे जो 3 इंचेस पे मार्किंग किया था वहीं से कुछ इस तरीके से तिरछी लाइन करते हुए कॉर्नर पे राउंड शेप देंगे। अब दोनों साइड हमने शेप दे दिया है और अब हम वो कट कर लेंगे। एक हम लेंगे जिप, तो इसमें सिर्फ दो टुकड़ों से ही आप क्यूट सी हैंडबैग बना सकते हैं। अब हम जिप को ऐसे रख के जोड़ लेंगे। और हाँ फ्रेंड्स, आज का वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। और मैंने जो पिंक कलर की बैग पोस्ट की है, मैं उसमें लिखा है 50 कमेंट आ जाएंगी तो मैं आपको वीडियो सिखा दूंगी। तो जल्द से जल्द कमेंट कीजिए और हम वो न्यू बैग बनाएं। तो चलिए एक साइड हमने अटैच कर लिया, उसके बाद हम यहाँ पे दूसरा पार्ट लेंगे, स्टिच करके जोड़ देंगे, फिर टॉप स्टिच कर लेंगे। आज का वीडियो अच्छा लगे तो रेड हार्ट बनता है ना, तो कमेंट में रेड हार्ट ज़रूर कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिएगा। अब हम जिप के अंदर रनर डाल देंगे। तो इस बैग की खास बात क्या है, ऊपर का जो बॉर्डर है ना वो देख रहे हो ना आप फ्रेंड्स, अलग से हमें कट नहीं करना पड़ा। अब हम ये जो बॉर्डर है उसे ऐसे फोल्ड करेंगे और जहाँ तक ये जो बॉर्डर जा रहा है वहाँ तक ऐसे फोल्ड करके मार्क करेंगे। अब इसकी वजह क्या है, तो इसकी वजह ये है कि दोनों साइड हम मार्क करेंगे, वहीं से नाप लेना आपको स्टार्ट करना है ऐसे। अब ये जो नाप जो भी आए आपका, उस हिसाब से आपको बॉर्डर की लंबाई डिसाइड करनी है। 17.5 इंचेस बॉर्डर की हमने लंबाई डिसाइड की। अब हम यहाँ पे 4 इंचेस रखेंगे। इसकी वजह यह है कि हमारा जिप वाला पार्ट 4 इंचेस है। 15 इंचेस के दो बेल्ट रेडी कर लिए हैं। अब हम बेल्ट सबसे पहले अटैच करेंगे। तो यहाँ पे जो बॉर्डर है वो फिनिश हो रहा है, वहाँ पे हमने लाइन की। उसके बाद हमने 1.5 इंचेस पे दोनों साइड मार्किंग की है और वहाँ पे हमें ऐसे फोल्ड करते हुए अटैच कर लेना है हमें ये बेल्ट। तो आप देख सकते हैं हमने बेल्ट को अटैच कर लिया है। अब बॉर्डर को लेंगे, यहाँ पे दोनों साइड जोड़ लेंगे और फिर कवर सिलाई करेंगे।
अब आप देख सकते हो हमने बॉर्डर को अटैच कर लिया है। अब यहाँ पे ऐसी स्ट्रिप लेंगे, कपड़े के भी आप ले सकते हैं। इसे ऐसे फोल्ड करके कवर सिलाई कर लीजिए। अब यहाँ से स्टिच करना स्टार्ट करें बॉर्डर को फोल्ड करते हुए पूरे राउंड में आपको स्टिच कर लेना है। देखिए हमने ये बॉर्डर को अटैच किया, उसी तरीके से दूसरी साइड भी आपको अटैच कर लेना है। और फिर ये जो स्ट्रिप है उसे लेना है, ऐसे फोल्ड करें। और ये जो रफ दिख रहा है ना आपको, वो हम कवर सिलाई करके फिनिश करेंगे इसके ऊपर टॉप स्टिच करते हुए। अब हमने टॉप स्टिच कर लिया है। अब यहाँ से हम जिप को ओपन करके बैग को सीधा कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारी क्यूट सी बैग बनकर रेडी हो चुकी है। बहुत ज़्यादा हमने मेहनत नहीं की है और ऐसे आप बहुत सारे बैग बना सकते हैं। तो इसका मुनाफा आप कम रख के ज़्यादा सेल करके वैसे ज़्यादा मुनाफा कमा सकते हैं, क्योंकि ये छोटी है वो उसका सेल भी बहुत होता है। उसके बाद जो बचा कपड़ा था उसका हम यूज़ करेंगे। Twenty two inches by twenty inches का ये मैंने रेक्टेंगल पीस लिया है, जिसे हम सेंटर से फोल्ड करेंगे और फिर हम यहाँ पे टू इंचेस पे मार्किंग करेंगे, फिर यहाँ पे फोर इंचेस की एक लाइन करेंगे और सीधी सी लाइन हम यहाँ पे खींच लेंगे। अब ऐसे ही हम इसी के सामने की साइड आपको करना है, जैसे हमने टू इंचेस पे मार्किंग की थी और अब हम फोर इंचेस पे मार्किंग करके लाइन खींच लेंगे। और इसमें हम क्या करेंगे, देखिए ये जो लाइन है वहाँ से हम कट कर लेंगे। देखिए कट करने के बाद अब हम अलग से बॉर्डर कट नहीं करेंगे, ऊपर के पार्ट के लिए हमें बॉर्डर अलग से कट करना पड़ेगा। वैसे जस्ट वन कट जैसा ही है, नीचे का बॉर्डर हमें बिल्कुल कट करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये देखिए साथ में ही हो जाता है। अब ये जो चार टुकड़े निकले हैं इसमें से उसे हम जोड़ के ऊपर का बॉर्डर करेंगे। अब वो यहाँ पे थ्री इंचेस पे मार्किंग करें और फिर एक लाइन खींच लें और यहाँ से कट लगा लीजिए। कट लगाने के बाद यहाँ पे हम जिप को अटैच करेंगे। देखिए कुछ इस तरीके से ऐसे रखिए, सीधा स्टिच करें, फिर आप टॉप स्टिच कर लें कुछ इस तरीके से। टॉप स्टिच करने के बाद ऊपर का जो पार्ट है उसे अटैच करें।
और जैसे हमने नीचे का पार्ट अटैच करके टॉप स्टिच की थी, वैसे ही हम यहाँ पे टॉप स्टिच करेंगे। अब फ्रेंड्स यहाँ पे हमने जिप को अटैच किया है तो इसके बैक साइड में कपड़ा लगाना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स उससे पहले हम बेल्ट बना के अटैच कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने बेल्ट ले ली है और जिसका नाप है ट्वेंटी फोर इंचज़ रेडी है और यहाँ पे थ्री इंचज़ पे हमने दोनों साइड मार्किंग करके बेल्ट को अटैच करना है। वैसे तो आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं, पर मैंने थ्री इंचज़ पे रखा है। बेल्ट हमारे अटैच हो गए हैं और यहाँ पे हमने बैक साइड में जिप लगाई है, इसीलिए कपड़ा लगाना पड़ेगा। मैं बोली थी तो इसका रीज़न यही था कि हम जिप लगाते हैं तो पॉकेट बनाने के लिए लगाना पड़ता है। तो 12.5 बाय एट इंचज़ का ये पार्ट है, ऐसे बैक साइड में अटैच करेंगे यहाँ से लेके यहाँ तक। अब पॉकेट बनकर रेडी हो चुका है। अब ये जो बॉर्डर है साइड का उसे ऐसे फोल्ड करके मार्क करें। तो यहाँ पे हमने देख सकते हैं आप दोनों साइड हमने मार्क कर लिया है। अब ऊपर का जैसे हमने नाप लेना है कुछ इस तरीके से। 20.5 इंच इसका बॉर्डर आ रहा है। अब हम ये बॉर्डर को 24 20.5 इंचेस बाय 4 इंचेस का बॉर्डर लिया, सेंटर से कट किया। यहाँ पे हम जिप अटैच करेंगे, टॉप स्टिच कर लेंगे। उसके बाद दूसरा पार्ट भी हमें यहाँ पे ऐसे अटैच करना है सीधा, फिर टॉप स्टिच करनी है। अब ये जो बॉर्डर है उसे आपको यहाँ पे ऐसे रखिए दोनों साइड और स्टिच कर लें। इसे स्टिच करने के बाद यहाँ पे एक्स्ट्रा है वो इस तरीके से तिरछा कट कर लीजिएगा। उसी तरीके से यहाँ पे भी आपको कट करना है सारी साइड से। सारी साइड से कट करने के बाद आपको यहाँ पे करनी है कवर सिलाई। दोनों साइड हमने कवर सिलाई की, इसे ऐसे फोल्ड करते हुए पूरे राउंड में आपको स्टिच कर लेना है। पूरे राउंड में स्टिच करने के बाद आप दूसरी साइड का जो पार्ट है उसे अटैच कर लीजिए। ऐसे यहाँ से लेके यहाँ तक आपको आना है, फिर करनी है कवर सिलाई। तो देखिए मैं यहाँ पे नॉन वन की जो स्ट्रिप ले रही हूँ उसकी जगह पे आप कपड़े की स्ट्रिप ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने जो कपड़ा लिया है उसकी जगह पे आपके पास जो अवेलेबल है वो ले सकती हैं। नॉन वन की जगह राइस बैग ले सकते हैं। अब बैग हमारी रेडी हो चुकी है, दो पॉकेट है, क्यूट सी है, बहुत सारा इसमें सामान भी आ जाएगा क्योंकि बड़ा पॉकेट यहाँ पे है और फ्रंट में मोबाइल चार्जर वगैरह आप रख सकती हैं। तो दोनों DIY आपको कैसे लगे मुझे ज़रूर से बताइएगा फ्रेंड्स। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, जय भारत।